का मैं बुक रिकमेंड करता हूं गुडनो एंड गेरे की बुक। क्लियर? बहुत लोग बोलते हैं कि सर टिमोसेंको की बुक बेस्ट है। मैं आप लोगों को ये क्लियरली बता दूं कि this is the updated version of Timoshenko book only. Timoshenko के नाम से जो थर्ड एडिशन का मिलता है वही बुक 9th addition में इनके नाम से मिलता है। क्यों? क्योंकि वो बुक जो है टिमोसेंको करीब आज से 100 इयर्स पहले लिखे थे, 100 इयर्स पहले लिखे थे। उनके डेथ के बाद फिर बुक में ऑथर का नाम चेंज हो गया। क्यों? क्योंकि उन्होंने उस बुक को अपडेट किया। सो आज के डेट में टिमोसेंको भी अवेलेबल नहीं है, ये गेरे भी अवेलेबल नहीं है, जो अवेलेबल है वो गुडनो अवेलेबल है। सो वो आज के डेट में इस बुक को अपडेट करते हैं। So this is the latest version. ये बुक केवल दिखाने के लिए, आप ऐसा नहीं कीजिएगा कि यही कवर पेज सोच के और ढूंढिएगा, कवर पेज चेंज होता रहता है अगर आप ऑनलाइन परचेज कर रहे हैं तो। नाउ इस बुक के बारे में और भी बता दें, इस बुक का एसआई एडिशन भी अवेलेबल है, एसआई यूनिट का, लेकिन वो फॉरेन एडिशन में अवेलेबल है, that is of around 8000 cost. तो वो तो स्टूडेंट्स परचेज नहीं कर पाएंगे क्योंकि काफी कॉस्टली हो जाता है। इसी बुक का एक ब्रीफ एडिशन भी अवेलेबल है। तो ब्रीफ एडिशन और ओरिजिनल एडिशन कैसे पता कीजिएगा? ब्रीफ एडिशन में नंबर ऑफ पेजेस कम है, इसमें करीब 1100 पेजेस है, अराउंड 1100, और उसमें पेजेस हैं 600-700 समथिंग है। तो उससे पता चल जाता है कि ब्रीफ एडिशन कम है। क्लियर? तो आपको ये सब डाल के सर्च करना है, अमेज़न पे सर्च कीजिएगा, इजीली मिल जाएगा। क्लियर? 600-700 का बुक है, that is good. ठीक है। बहुत लोग करते क्या है कि सर मेरे पास पुराना एडिशन अवेलेबल है उसी से पढ़ ले क्या? नहीं, पुराना एडिशन भैया पढ़े थे, मेरा दोस्त पढ़ा था, वही बुक मेरे पास अवेलेबल है। नहीं, अगर आप परचेज कर सकते हैं, आपकी कैपेसिटी है परचेज करने की, तो ऑलवेज परचेज लेटेस्ट बुक। आप कॉमन सेंस से सोचिए, 600-700 रुपीस के लिए अगर आप एक दो कॉन्सेप्ट भी पुराना जानते हैं या कम जानते हैं तो that is very costly. ठीक है, बहुत ही उसका बैड इंपैक्ट है। सो बुक हमेशा लेटेस्ट वर्जन खरीदा कीजिए, बुक हमेशा लेटेस्ट वर्जन खरीदा कीजिए। हाँ, फाइनेंशियल कंस्ट्रेंट है, नहीं आप अरेंज कर सकते हैं पैसे, तो बात अलग है। आपको जो बुक अवेलेबल होती है वही बुक खरीद लीजिए, पढ़ लीजिए, जितना में मिलता है कर लीजिए। बट अगर आपके पास पैसे हैं, आप पहली बार खरीद रहे हैं, तो ऑलवेज लेटेस्ट वर्जन बुक खरीदिए। So this is the latest version of strength of material. Confuse नहीं होना है, यही बुक टिमोसेंको की बुक है, बस ये 9th addition है इसलिए इसमें ऑथर का नाम अलग है, अदरवाइज ये ओरिजिनल वर्जन टिमोसेंको की बुक का ही है, उसी में ऐड हुआ है न्यूमेरिकल्स। और हाँ, याद रखिएगा, इससे टेंशन नहीं लेना है कि ये दूसरे यूनिट में है, क्योंकि बुक बेसिकली न्यूमेरिकल के लिए पॉपुलर नहीं होती है। बुक किसके लिए पॉपुलर होती है, उसमें कैसे कॉन्सेप्ट को एक्सप्लेन किया गया है उसके लिए बुक पॉपुलर होती है। आप लोगों की आदत है जिसमें नंबर ऑफ प्रॉब्लम ज्यादा वो बुक खरीद के ले आए, नंबर ऑफ प्रॉब्लम ज्यादा लेके क्या कीजिएगा, अगर एक भी प्रॉब्लम समझ में नहीं आ रही है then what is the use of that book. Clear? तो इसलिए अच्छी बुक खरीदिए, अच्छी बुक खरीदिएगा। इतना अच्छा 3D diagram सब कुछ इसमें प्रेजेंटेड है। इसका पीडीएफ वर्जन भी मिल जाता है, 7th addition 8th edition का पीडीएफ वर्जन मिल जाता है, लेकिन उसमें बीच बीच में से पेज गायब रहता है। ठीक है, आप लोगों को मिल जाता है तो आप लोगों को लगता है अरे पीडीएफ मिल गया, लेकिन उसमें बीच में से पेजेस गायब रहते हैं, डायग्राम्स काट देते हैं वो लोग, जो लोग पब्लिशर होते हैं, तो वो नहीं अवेलेबल होता है। Clear? So this is very good book, बहुत ही अच्छी बुक है स्ट्रेंथ ऑफ मटेरियल की, तो आप इसको परचेज कर सकते हैं। Now coming to the second subject, steel structures. Steel structure के लिए इंडियन ऑथर का बुक। क्यों इंडियन ऑथर का बुक? एसके दुग्गल साहब की बुक, इंडिया के हैं, एनआईटी इलाहाबाद के फैकल्टी हैं, बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं, बहुत ही अच्छे इंसान भी हैं और इन्होंने बहुत ही मेहनत से ये बुक लिखी है। इसका दो वर्जन अवेलेबल है मार्केट में, एक है limited state design of steel structure और एक है डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर। तो कैसे पता कीजिएगा कौन सा? तो आज के डेट में आपको लिमिटेड स्टेट वाला खरीदना है। डिजाइन ऑफ स्टील स्ट्रक्चर वो पुराना वर्जन था उनका, जब 2007 में कोड चेंज हुआ तो उस पर ये लिखा हुआ है ये book. So this book you have to purchase. बहुत ही अच्छे से उन्होंने लिखा है, क्वेश्चंस वगैरह को एक्सप्लेन किया है, थ्योरी से कोरिलेट किया, बहुत ही अच्छी बुक लिखी हुई है। स्टील स्ट्रक्चर में फॉरेन ऑथर का बुक पढ़ना एडवाइजेबल इसलिए नहीं है क्योंकि ये इंडियन कोड पे लिखा हुआ है, आपको इंडियन कोड का ही चीज पढ़ना पड़ेगा, इसलिए Indian code is most important. आया सबको समझ में? Clear? So this book you have to purchase. मैं जो भी बुक बोल रहा हूं that is all those books are okay tested. मैं रिसेंटली अभी क्लास लिया हूं unacademy प्लेटफॉर्म पे, तो मैंने ये सब बुक बच्चों को रिकमेंड किया, बच्चे ये सब बुक रेफर किए हैं और सबका फीडबैक बहुत अच्छा है कि सर इस बुक से सब कुछ अच्छे से समझ में आता है। बहुत ही सारे स्टूडेंट ने हार्ड कॉपी खरीदी और उसको अंडरलाइन करके पढ़ते हैं और बच्चे उससे फोटोग्राफ खींच के भेजते हैं कि सर इस लाइन का मीनिंग नहीं समझ में आया, and then I explain them कि उसका मीनिंग क्या है। ठीक है, नाउ इसके बाद आते हैं नेक्स्ट सब्जेक्ट पे, that is structural analysis. Structure analysis की इससे तो अच्छी कोई बुक ही नहीं है बीटेक स्टूडेंट के लिए। तो अगर आप बीटेक स्टूडेंट हैं तो RC Hibbeler is the best book. ठीक है, आपको इसका पीडीएफ नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हम डलवा देंगे, उसमें सारा डिटेल्स वगैरह रहेगा, तो कभी भी आपको लेना होगा तो उससे आप ले सकते हैं पीडीएफ को। Clear? So this is the best book. इसमें इतना अच्छा प्रेजेंटेशन, इतना अच्छा एक्सप्लेनेशन दिया हुआ, और हाँ इसका एसआई यूनिट अवेलेबल है मार्केट, इसका एसआई यूनिट अवेलेबल है, तो ये पूरा बुक एसआई यूनिट वाला ही आपको परचेज करना। देखिए मैंने लिख भी दिया है, this book is available in SI unit as well as pound feet unit. तो आपको एसआई यूनिट वाला परचेज करना है, ध्यान रखिएगा परचेज करते टाइम कि एसआई यूनिट का परचेज कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं। This is best book. जो लोग आरसी हिबलर पढ़ लेगा उसका स्ट्रक्चर एनालिसिस स्ट्रांग हो जाएगा। क्लियर? और हम जो बुक आपको बता रहे हैं इसके अलावा कोई भी बुक हमको तो नहीं सूट करता है, बाकी आप लोगों की मर्जी, अगर आपको लगता है कि आप उसी बुक से सीख सकते हैं तो सीखिए। Clear? But I am presenting here the best book, जिससे आप इजीली समझ सकते हैं और जो कि बेस्ट है, ऑथेंटिक सोर्स ऑफ नॉलेज है। Then coming to this book reinforced cement concrete. So reinforced cement concrete के भगवान हैं पिल्लई मेनन। क्लियर? पिल्लई मेनन इतना ऑथेंटिक बुक है, इंडियन ऑथर का बुक है, लेकिन इस बुक का जो राइटिंग स्टाइल और जो क्लास है that is of world level. Error free book लिखे हैं, इतना अच्छा लिखे हैं। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग है कि अब इसका फोर्थ एडिशन मार्केट में आ गया, अभी रिसेंटली आया है, रिसेंटली मुश्किल से एक महीने हुआ है, तो रिसेंटली इसका फोर्थ एडिशन अवेलेबल हुआ है। तो अब आप लोग को खरीदना है तो फोर्थ एडिशन में वाटर टैंक ऐड हो गया है, तो अब आप इसको परचेज कीजिएगा तो इसमें आपको वाटर टैंक भी मिलेगा। देखिए कुछ कुछ स्पेशल टॉपिक ऐड हुआ है आप लोगों के काम का है, वाटर टैंक और विंड और सिस्मिक फोर्स का कैलकुलेशन, तो ये इसमें ऐड हो गया है, विंड और सिस्मिक फोर्स का कैलकुलेशन। तो आप इस बुक को परचेज कर सकते हैं, बेस्ट बुक है आरसीसी के लिए, इससे ज्यादा ऑथेंटिक नहीं है। IS 456 में एरर हो सकता है कॉन्सेप्चुअल, लेकिन इस बुक में एरर नहीं होता है, इतना ज्यादा ऑथेंटिक बुक है। क्लियर? सो इस बुक को एंजॉय कीजिए। Now coming to the fourth one, fifth one, pre stress. चूंकि आरसीसी के साथ प्री स्ट्रेस भी आप लोगों के सिलेबस में है और प्री स्ट्रेस का जनरली लोग बुक नहीं खरीदते हैं, बट अगर आप खरीदना चाहते हैं then Krishna Raju is the best book. बहुत ही अच्छा बुक लिखे हैं कृष्णा राजू, काफी नॉलेजेबल आदमी है, काफी नॉलेज है इनको, तो इनकी बुक भी काफी अच्छी है। इसका लेटेस्ट एडिशन अभी चल रहा है मार्केट में, 6th addition, तो लेटेस्ट एडिशन ही खरीदिएगा, 6th addition. और प्री स्ट्रेस चूंकि सिलेबस में है तो, लेकिन पूरा सिलेबस में नहीं है प्री स्ट्रेसिंग, और बुक में तो बहुत कुछ रहता है, लेकिन इसका स्टार्टिंग का 8-9 चैप्टर जो है that is useful, 8-9 chapter. तो अगर प्री स्ट्रेस पढ़ना होगा तो इसी से पढ़िएगा और किसी गंदी बुक से मत पढ़िएगा। क्लियर? आप लोगों को आदत है कोई भी बुक उठा के पढ़ लेते हैं, ठीक है। Then इसके बाद structural dynamics, structure dynamics engineering services और gate में ऐड किया हुआ है, लेकिन आप लोग इसका बुक तो खरीदना बहुत एडवाइजेबल नहीं है क्योंकि वो एक चैप्टर के तरह है और उसके लिए आप पूरा अगर बुक खरीदिएगा then that will be problematic, क्योंकि प्रॉब्लमेटिक नहीं मतलब इकोनॉमिकल अफेयर नहीं होगा, क्योंकि बुक है 700-800 की और मात्र इससे 1-2 चैप्टर आपको पढ़ना है। तो जो लोग एमटेक कर रहे हैं, अगर स्ट्रक्चर इंजीनियरिंग से, तो उनके लिए ये बेस्ट बुक है। एके चोपड़ा वर्ल्ड लेवल की बुक है। ये है इंडियन, लेकिन अभी इंडिया में नहीं है, ये कैलिफोर्निया यूनिवर्सिटी में है, यूनिवर्सिटी ऑफ बर्कले, ठीक है, नहीं, यूनिवर्सिटी ऑफ बर्कले कैलिफोर्निया में है, ठीक है। सो वहां पे ये हैं। ये आईआईटी कानपुर में लेक्चर एक बार देने आए थे। I was in MTech at that time, तो मैं इनका लेक्चर लाइव अटेंड किया था। बहुत ही अच्छा पढ़ाते हैं, बहुत ही अच्छे फैकल्टी हैं। और ये लोग जो बुक लिखते हैं ये वर्ल्ड लेवल का बुक लिखा हुआ है, ये ऐसा नहीं है कि इसी तरह कोई बुक है। इस बुक का सेल पूरे वर्ल्ड में है, हर कंट्री में ये सेल होता है ये सब बुक। ऐसा नहीं कि केवल इंडिया में सेल होता है, ये पूरे वर्ल्ड वाइड ये सब बुक चलती है। लेकिन इसका ओनली एक दो चैप्टर पढ़ना है आप लोगों को इंजीनियरिंग सर्विसेज और gate के लिए। लेकिन अगर आप एमटेक कर रहे हैं then this is advisable. Now so ये था सारे बुक का कलेक्शन। Now कोई भी हमसे कमेंट बॉक्स में ये मत पूछिएगा कि सर और दूसरे सब्जेक्ट का भी बुक का नाम बता दीजिए। हम यही चार सब्जेक्ट पढ़ाते हैं, सो इसलिए हम इसी के अबाउट इंफॉर्मेशन देते हैं। क्लियर? हाइड्रोलॉजी, सॉइल, ये सब का बुक हमसे मत पूछिए। जो फैकल्टी ये सब बुक सब्जेक्ट पढ़ाते हैं वो आपको लेटेस्ट इंफॉर्मेशन दे पाएंगे। मेरे पास जो इन्फॉर्मेशन है वो मेरे टाइम का है, 2007 के टाइम का, उस समय मैंने जो बुक से पढ़ा था उसका है। क्लियर? सो मैं इसी चार सब्जेक्ट का चूंकि आप लोगों को पढ़ाता हूं unacademy प्लेटफॉर्म पे, तो इसलिए केवल इसी चार सब्जेक्ट के लिए। नाउ अगर unacademy पे आप कोई भी क्लास वगैरह इनरोल कर रहे हैं then you can use my referral code Vivek Gupta 10, उससे आपको 10% डिस्काउंट वगैरह जो भी मिलता है सो मिल जाएगा। सो अच्छे से आप लोग प्रिपेयर कीजिए और एग्जाम को क्वालिफाई कीजिए। अच्छी book is always helpful. Structure analysis is structural के चार paper is not up to the examination only, इसके बाद भी ये काम आता है। तो इसलिए स्ट्रक्चर का बुक अगर आप पढ़े हैं ना तो टीचर आपसे छूट जाएंगे, लेकिन बुक आपके साथ हमेशा रहेगा। अभी आप मेरा कोर्स लेक्चर आपके पास अवेलेबल है तो आप देख लेते हैं, लेकिन कुछ साल के बाद ये नहीं अवेलेबल रहेगा और आपको कोई चीज़ रेफर करना होगा तो बुक आप रेफर कर सकते हैं। मैं जब पढ़ाता हूं तब भी स्टूडेंट्स को बता देता हूं कि इस बुक का ये टॉपिक, ये सेक्शन पढ़ के आना, तो इससे बच्चों को काफ़ी रिलैक्स हो जाता है। क्लियर? सो आप लोग अच्छे से प्रिपेयर कीजिए, एग्जाम क्वालिफाई कीजिए। ये सब बुक आप लोगों को जो भी बुक पसंद आए, मेरा लेक्चर अगर अटेंड कीजिएगा तब तो हम ज़बरदस्ती आप लोगों को दिलवा देंगे, और अगर आप नहीं खरीदना चाहते हैं तो बात अलग है, ठीक है। और एग्जाम क्वालिफाई कीजिए। Okay, bye bye.